तो भाई यह जो लाइट है ना एचाइडी वगेरा इसमें लगी भी है तो मेरे को यह लगा यार मतलब क्या सीन है तो भाई उसके बाद मैंने इसको ढंग से भाई को रोक है भाई से बात करें और तब पता लगा यह एक स्पेशल मोडल बैंगनार के अंदर निकाला गया था स्टिंग रहे अब कर रहा हूं कि साथ गई थी भाई और मेरे रोंग टेखड़े हो गए थे हलो आइज वेलकम बैक तो मैं चैनल श्रवी माम लोग सुब कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूं तो बढ़िया होंगे हैपी होंगे और हैल्थी होंगे आज अगेन मैं आपके लिए लेगर आ गया हूं एक दम एपिक कार मतलब एपिक भाई मैं इसको इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि यह कारना आगे से तो मेरे को वैगनार लग रही थी ठीक है लेकिन इसमें चेंज इतना था तो मेरे को यह लगा कि भाई यह बंदे ने वैग करनार स्टिंग रहे तो मुझे लगा यार इस कारगा में को रिव्यू डालना चाहिए और जरूर डालना चाहिए क्योंकि यह देखने में इतनी अलग है ना मतलब कोई भी बंदा देखेगा ना भाई वह यह बोली नहीं सकता कि यह कंपनी से ऐसे आती थी और मैं भी इसको भाई को रोक है भाई से बात करिए और तब पता लगा यह एक स्पेशल मोडल बैगनार के अंदर निकाला गया था स्टिंग रहे जैसा कि मैं आप उसको नाम बताई दिये तो आव भाई इस कार का मतलब मैं भी फॉस्ट टाइम ही इसका अंदर बैठूंगा फॉस्ट यह जो शायद से नॉर्मल में नहीं दी जाती है नॉर्मल में सीधा नीचे बंपर ऊपर ग्रिल आती है उपर इसके अंदर ग्रिल नहीं है यह कुछ अलुमिनेटीड चीज है मतलब सामने से रेफ्लेक्टर वगएर कुछ है यह और इस मोडल में आपको मिल जाते हैं भाई क्योंकि जादा तर लोगों को यह गाड़ी प्रैक्टिकल नहीं लगती थी आप इसके साइड में बात कर ले भाई तो देखिए इसके अंदर आपको अलॉइज मिल जाते थे यह आपको वैगनार में कभी देखने को नहीं मिलेंगे यह देखिए कभी नहीं मिलेंगे से मतलब थोड़े से नहीं काफी अलग हैं यह देखने हैं छोटी छोटी फिनिशिंग मतलब काफी अच्छा टची देने की कोशिश करी थी और यह देखिए स्टिंग्रे वैगनार तो भाई मैंने यह गाड़ी मुश्किल से मुश्किल आप यह समझे रोड पर बहुत कमी देखी हैं और यह आज जिन भाई की देखी थी मैं एकदम से उनसे बोला भाई में को रिव्यू कराओ यह कार है क्या मोडिफाइड है या कुछ और है तो तब भाई ने बताया कि भाई यह मोडिफाइड नहीं है यह है वैगनार स्टिंग रहे पीछे से भी आपको पूरी चेस है इसके अंदर वागई वैगनार ही चेस ही है और चलो भाई अपस गाड़ी के अंदर चलते हैं देखते हैं अंदर क्या चेंज है वैसे मैंने नॉर्मल भी वैगनार का रिव्यू नहीं किया राइट साइड में दरवाजे में आपको चारों पावर विंडों मिल जात यह नॉर्मल जैसी आपको हर मारुति की कार में मिलती है आज भी मारुति ऐसी की देता है इवन जो ग्लैंजा वगएर आती है तो उसमें बस टोटा का साइन चेंज है वो भी सेमी दे रहे है तो बहुत ऐसा कुछ है अपनी 2014 मोडल है शायद से हंजी और 14 मोडल में आपको ऐस जैसा मिलता है अंदर बैठ करना मिरको देखिए यह चीज पूरी वैगनार की है ठीक है स्टेरिंग पूरा वैगनार का है यह जो स्पीडो मीटर है यह शायद से चेंज है इसके उपर स्टिंगरे भी लिखा हुआ है ब्लूश ब्लूश इसके अंदर सिनिश दे रखी है औ लिखार को और यह सब आपका पूरा कर जैसा आम से पूरा वैगनार में आता है पूरा वैसा ही और बारोए से seven health कार्यी ऑन करते हैं इंडिया की सबसे जादा सेल होने वाली हो सबसे जादा भरोसैयमंद गाड़ी बैगनार को सॉरी स्टिंग रहे वैगनार को विखिए पता है लेकिन इसको चलाकर भी पता लगेगा कि इसके दर क्या चेंज है जिस हिसाब से भाई ने काए कि इसके अंदर कोई इंजन के अंदर performance में चेंज नहीं है सेम इंजन है सेम सब कुछ है तो मेरे को समझ नहीं आया कि या भार light fights देने का क्या फाइदा है या एक लाख रुपे वेगनार से नोर्मल से महंगे आती थी और इसको ड्राइव किया जाए भाई लेट्स ड्राइव फाइफ गेर्स के अंदर गेर बॉक्स आता है और छटा रिवर्स का है और चलिए भाई चलाते है भाई साब सबसे पहले हम करेंगे इसकी लाइट्स ओन और लोग उसको वेगनार ही मानेंगे या फिर वो सोचेंगे कि आपने भार से लाइट्स वाइट्स इसकी चेंज कर वाली है सबसे पहले हम करेंगे इसकी लाइट्स ओन यह देखो इसकंदर की कोस्मेटिक छोटे छोटे चेंज है यह देखिए इदर जैसे पूरा ब्ल्यू में आ गया है ठीक है वेगनार में ब्ल्यू में नहीं आता है थोड़ा नॉर्मल है यह छोटे छोटे चेंजिस हैं ज्याद और चलने में जैसी वेगनार चलती है सेम यह वैसे ही चलती है अलोईज वगेरा होने के बाद थोड़ा सा इस कार में आपको स्टिफनेस फील होगी क्योंकि वेगनार बेसिकली आपको अना टॉप एंड से नीचे तक सारे मोडल्स में मेरे ख्याल में रिम ही देती थी इस स्टेफ इतनी है पूरी गाड़ी काप रही है भाई देखे मारुति कभी भी अपनी विल्ड क्वाल्टी के लिए नहीं जानी चाहती है और बिल्कुल भी नहीं और यह मोडल तो बिल्कुल भी नहीं तो थोड़ा था काप रिये गाड़ी मेरे को भी अजीव सा ही लग रहा सब्सक्राइब करेंगे में आपको कितनी जाती है यह गाड़ी क्योंकि बाई मेंको ब्रेकिंग वगारा का अब इतना नहीं पता है इस खार का इसे रूग जाए और कब कहा एससे इसलिप हो जाए और इतना मेंको सबस्ट की इस्पी ए-बी-इस इसके अर्दर भी नहीं है तो वो तो अभी ब्रेक लेंगे उसी में पता लग जाएगा भाईयो एक चीज वेगनार की सबसे अच्छी है छोटी सी गाड़ी है मतलब आप कहीं से भी मोड़ दो वहीं से मोड़ जाती है और यही एक रीजन है अपने इंडिया में इसको ज़्यादा खरीदने का कि एक तो जो इसकी ground clearance है काफी अच्छी है उची है तो कहीं पर भी चली जाती है दूसरा compact car है छोटी car है तो किसी भी गली में कहीं पर भी कहीं भी चली जाती है तो इसलिए लोगों की यह पहली पसंद रहती है तीसरा मैंने आपको बताई दिये कि गाड़ी build quality के लिए नहीं जानी जाती है यह जानी जाती है अपनी reliability के लिए ठीक है मतलब चीजें खराब नहीं होती है इसके अंदर जो भी functions हैं आपके जादा electronics चीजें नहीं है जैसे कि hydraulic steering है इसका तो कोई खराब होने की इसमें गुंजाईश ही नहीं है और जो भी मारूती मतलब चीजें देती है न वो जादा देखती है कि long term चल सके वो यह नहीं देखते कि हम fit and finish कैसी दे रहे हैं और और यह जो sound वगएर आते हैं यह नॉर्मल है भाई यह एक साल 6 महिने चली वी मारूती के अंदर आपको नई कार में आ जाते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है बाकि भाई pure petrol पे चलती है कार और प्यूर पेट्रॉल ही है इसको यहां से खीच कर देखेंगे आगे से और भाई साब एक बात मैं आपको बता दूँ इस कार में कभी कट मत मार देना ठीक है never ever कभी कट मत मार देना भाई यह खड़ी गर्दी गाड़ी भाई अब कर रहा हूँ साथ गई थी भाई और मेरे रोंग टेखड़े हो गए थे मैं भाई देखिए जादा पुछ नहीं करूँगा इस गाड़ी को और ऐसे चलाने में इसको मज़ा है भाई यह गाड़ी कभी भी भगाने के लिए नहीं बनी है यह गाड़ी बनी है आपका मतलब लॉंग टर्म साथ देने के लिए दूसरा यार मतलब काफी ऐसी फैमिली मेंबर में चार चार पांच पांच लोग हैं लेकिन वह बाइक पे लेके चलते हैं उनको तो उस बाइक से जादा सेफ यह कारे होती है जादा स्पेस चाहते हैं और बजट उनका कम है तीसरा आपको किसी भी जाना हो आपको लॉंग जरनी पर जाना हो कहीं भी जाना हो पहाड भी जाना हो इस्पषे काम्याब है तीसरी बात भारूथि का जो आपको मेकेनिक है वह आपको लगदाक तक निसवाह एक लिआ तर्व मेरे भाईयों वैगनार जो आज के टाइम पे चल रही है वो कैब्स वगेरा में चल रही है क्योंकि यही रीजन है रिलाइबल है और ज्यादा लंबे टाइम तक आपको यह कोई दिक्कत नहीं दिखाती है और कोई चीज नहीं आती है वागी भाई मैंने पहली बार को वैगनार ही लग रही है बिल्कुल नॉर्मल वैगनार लगी है मेरे को भार से कुछ इसकंदर कोस्मेटिक चेंज है जैसे कि लाइट है यह देखिए है इसके अंदर है वो नॉर्मल ब्लू नहीं है लेकिन एचाइडी वगरा सब इसकंदर दे रखा है बाकी भाई वीडिय यह मेरी गाड़ी में को रोड पर यह गाड़ी चलती वी दिख गई तो मैंने वहीं भाई को रोक किसका रिव्यू इसले किया है क्योंकि मेरे को थोड़ी सी अलग लगी तो कैसा लग आपको बाई स्ट्रिंग रहे वैगनार का रिव्यू प्लीज कमेंट सेक्षिन जाए कम बाई गाई गाई लव यू